नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आ रही है देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi से जुड़ी हुई। आपको बता दें कि आज प्रधानमंत्री Narendra Modi गुजरात के सूरत पहुंचे और यहां पर उन्होंने शानदार रोड शो किया। इस दौरान जनता का पूरा का पूरा हुजूम उमड़ पड़ा इस रोड शो में। बता दें कि ये रोड शो काफी ज्यादा शानदार तस्वीरों में नजर आ रहा है। आप साफ तौर से देख सकते हैं कि कैसे जो जनता है वो प्रधानमंत्री Modi का स्वागत करने के लिए यहां पर उमड़ पड़ी है। दरअसल आपको बता दें कि आज सूरत में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दुनिया के सबसे बड़े ऑफिस हब Diamond Bourse का उद्घाटन किया है। इसके अलावा उन्होंने सूरत को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का भी तोहफा दिया है। वहीं दूसरी खबर का रुख करें तो प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक अखबार को इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने आर्टिकल 370, लोकसभा चुनाव, राम मंदिर और इसी के साथ ही Modi की गारंटी, नीयत और नीति को लेकर के सीधे तौर पर विपक्ष को बड़ा हमला बोला है। आपको बता दें कि उन्होंने ये कहा है कि अब ब्रह्मांड की कोई ताकत नहीं है जो कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटा सके या या फिर वापस उसे लागू करवा दे। बता दें कि जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को लेकर Supreme Court का फैसला आ चुका है, जिसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी अनुच्छेद 370 की बहाली को लेकर के विपक्षी दलों को दो टूक जवाब दिया है। दरअसल दैनिक जागरण अखबार को दिए इंटरव्यू में PM Modi ने कहा है कि अब ब्रह्मांड की कोई भी ताकत आर्टिकल 370 की वापसी नहीं करा सकती। PM Modi ने कहा कि Supreme Court ने इस बात पर मुहर लगा दी है कि एक देश में किसी तरीके से भी दो विधान नहीं चल सकते हैं। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 370 का हटना किसी राजनीतिक से ज्यादा जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों के लिए जरूरी था। जम्मू कश्मीर में विकास और वहां के लोगों के आसान जीवन के लिए भी जरूरी था। इस दौरान PM Modi ने पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर भी निशाना साधते हुए कहा कि इसे कुछ परिवारवादियों ने अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए मुट्ठी में बंद कर लिया था। जम्मू कश्मीर का आमजन न तो किसी स्वार्थ भरी राजनीति का हिस्सा है और ना ही बनना चाहता है। वो अतीत की परेशानियों से निकल करके देश के आम नागरिक की तरह बिना भेदभाव के अपने बच्चों का भविष्य, अपना वर्तमान सुरक्षित करना चाहता है। प्रधानमंत्री Modi ने दावा किया कि अनुच्छेद 370 के हटने के बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख की तस्वीर पूरी तरीके से बदल गई है। अब वहां सिनेमा हॉल चल रहे हैं, वहां पर टेररिस्ट नहीं बल्कि टूरिस्ट का मेला है। अब वहां पत्थरबाजी नहीं होती बल्कि फिल्मों की शूटिंग हो रही है। PM Modi ने कहा कि आज भी राजनीतिक स्वार्थ में जो लोग आर्टिकल 370 को लेकर भ्रम फैला रहे हैं उन्हें मैं दो टूक कहूंगा। अब ब्रह्मांड की कोई भी ताकत नहीं है जो कि आर्टिकल 370 की वापसी करा सकती है। बता दें इससे पहले संसद में बोलते हुए केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने कहा था कि हमारी सरकार के धारा 370 पर लिए गए फैसले को इतिहास याद रखेगा। उन्होंने कहा था कि अनुच्छेद 370 अलगाववाद को बल देती थी और इसी वजह से आतंकवाद वहां पर खड़ा हुआ। जम्मू कश्मीर में जो युवा कभी पत्थर लेकर घूमते थे, अब उनके हाथों में हमारी सरकार ने लैपटॉप दे दिया है। हम फैसला ले सकते हैं, भाग नहीं सकते। उन्होंने कहा कि सही समय आने पर जम्मू कश्मीर में चुनाव भी कराएंगे, सही समय आने पर राज्य का दर्जा भी देंगे। आपको बता दें कि अब वहीं इसी इंटरव्यू में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने न सिर्फ Article 370 को लेकर के बल्कि अयोध्या में बन रहे श्री राम मंदिर के बारे में भी बात की। इसी के साथ ही PM Modi ने भव्य उद्घाटन को लेकर के कहा कि हर घर अयोध्या और हर घर राम का दिन बताया है। PM Modi ने कहा कि मेरे लिए 22 जनवरी 2024 का अवसर हर घर अयोध्या, हर घर राम आने का है। गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस में लिखा है, सफल सकल शुभ साचन साझू, राम तुम ही अवलोकत आजू। इसका मतलब यह है कि श्री राम के दर्शन से जीवन सफल होता है। ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे इस पवित्र काम के जाने के लिए न्योता मिला है। हजारों सालों से श्री राम ने लोगों के जीवन में सकारात्मकता का संचार किया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कुछ देर के लिए ये सोच लें कि इस पवित्र अवसर पर एक प्रधान सेवक की जगह एक सामान्य नागरिक हूं जो किसी गांव में बैठा है, तो मेरे मन में भी उतना ही आनंद है और संतोष होगा जितना कि प्रधान सेवक के रूप में जाने का मौका मिला है। यह खुशी सिर्फ Modi के लिए नहीं है, बल्कि यह खुशी भारत के 140 करोड़ के हृदयों में खुशी और संतोष का अवसर है। आपको बता दें कि इस दौरान PM Modi ने विधानसभा चुनावों को लेकर के भी बात रखी। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना और छत्तीसगढ़ में Modi के चेहरे को आगे रखकर ही बीजेपी ने इस बार विधानसभा चुनाव लड़ा है। इन चुनावों के नतीजे आने से बीजेपी को मध्य प्रदेश में लगातार दूसरी बार सरकार बनाने का मौका मिला, जबकि राजस्थान और छत्तीसगढ़ को बीजेपी ने Congress से छीन लिया। तेलंगाना में भी बीजेपी की सीटें और वोट प्रतिशत में बढ़ोतरी हुई है। इस बारे में इंटरव्यू में PM Modi ने कहा कि वो मेहनत करते हैं और जनता झोली भर देती है। PM Modi ने कहा कि जनता के दिलों को जीतना ही उनकी प्राथमिकता है। नए चेहरे को राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सीएम बनाए जाने के सवाल पर PM Modi ने कहा कि नए चेहरों के पीछे उनकी खुद की मेहनत और तपस्या है, जिनका फल नए बने गए सीएम के रूप में मिला है। PM Modi ने कहा कि जनता जनार्दन के अलावा उनको दैवीय शक्ति का भी आशीर्वाद मिलता है। PM Modi ने कहा कि ये दैवीय शक्ति मुझे चलायमान रखे हुए है और देश सेवा के लिए प्रेरित करती है। PM Modi ने विपक्ष को सकारात्मक राजनीति करने की भी सलाह दी है। PM Modi ने इससे पहले तीन राज्यों में बीजेपी की बम्पर जीत के बाद जब बीजेपी मुख्यालय में समर्थकों को संबोधित किया था, उस वक्त भी उन्होंने विपक्ष से कहा था कि वो अपनी चाल ढाल बदले, वरना उनको जनता के वोट नहीं मिलने वाले हैं।
आपको बता दें कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दैनिक जागरण के अखबार को दिए इस इंटरव्यू में एक एक बात को लेकर के अपनी राय रखी है और इसी के साथ ही उन्होंने PM Modi की जो गारंटी है, जो नीति है और नियत है, उसके बारे में भी विस्तार से बात की है। आपने चुनावी प्रचार के दौरान देखा होगा कि कैसे प्रधानमंत्री Narendra Modi जब पांचों राज्यों में चुनाव के लिए प्रचार करने पहुंचते थे तो बाकायदा उनका एक शब्द होता था और वो है Modi की गारंटी। सीधे तौर पर प्रधानमंत्री Modi ने कहा कि हम वो हैं जो कि इन चीजों को करके दिखाते हैं और अब लोग भी ये मानते हैं कि गारंटी मतलब Modi की गारंटी। और कहीं ना कहीं अगर हम बात बीजेपी की तीन राज्यों में बम्पर जीत की करें तो यहां पर भी तमाम बीजेपी के कार्यकर्ता, तमाम बीजेपी के बड़े नेताओं ने इस जीत का श्रेय सीधे तौर पर प्रधानमंत्री Narendra Modi को दिया, उनकी इस गारंटी को दिया है। क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी जो जो वादे, जो जो आ, बातें लेकर के जनता के समक्ष पहुंची थी, उन चीजों को बीजेपी ने किया है। और कहीं ना कहीं अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, राजस्थान की बात करें या फिर छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहां पर लोगों ने बीजेपी पर भरोसा दिखाया है कि शायद जो Modi की गारंटी है वो काम आए, क्योंकि यही वजह है जिसकी वजह से लोगों ने बीजेपी को अपनी सरकार के रूप में चुना है। लेकिन बात अगर हम प्रधानमंत्री Narendra Modi के इस इंटरव्यू की करें तो उन्होंने साफ तौर से विपक्ष को यह बड़ी हिदायत दी है कि अगर विपक्ष अभी भी नहीं सुधरता है, सकारात्मक राजनीति नहीं करता है और अपनी चाल ढाल नहीं बदलता है तो आने वाले चुनावों में भी उन्हें काफी ज्यादा इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि तीन राज्यों में तो करारी हार ऑलरेडी विपक्ष देख चुका है। मध्य प्रदेश तो वही राज्य है जहां पर बीजेपी ने दोबारा जीत हासिल की है, लेकिन अब तो राजस्थान और छत्तीसगढ़ भी Congress के हाथों नहीं बचा, वहां से भी बीजेपी ने Congress को करारी शिकस्त दी है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।